आज मैं बना रही हूँ winter special Makar Sankranti khichdi recipe. वैसे घर में कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो खिचड़ी का नाम सुनते ही अपने नाक मुंह टेढ़े कर लेते हैं, लेकिन जब आप इस तरीके से खिचड़ी बनाएंगे ना तो वो भी खूब पसंद से खाएंगे। और इसके साथ अगर आप चार दोस्त भी खिचड़ी के रख देंगे तो फिर क्या बात है। कहा जाता है ना, खिचड़ी के चार यार, दही पापड़ घी अचार। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। tasty खिचड़ी बनाने के लिए सबसे पहले हम चावल लेंगे। मैंने यहाँ पर अरवा चावल लिया है। इसकी खिचड़ी आप बनाएंगे ना तो बहुत ही tasty बनती है। अरवा चावल जिसे कि कच्चा चावल भी बोला जाता है। तो एक कप मैंने यहाँ पर कच्चा चावल लिया है। अब मैं यहाँ moong dal ki Khichdi बना रही हूँ। आपको जो भी दाल लेनी हो आप ले सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए एक कप मैंने चावल लिया है और आधा कप मूंग की दाल ली है। तो जितना आप चावल ले उसका आधा आपको मूंग की दाल लेना है। आधा मतलब एक कप चावल है तो आधा कप मूंग की दाल लेना है। तो अब हम क्या करेंगे, ये जो मूंग की दाल है ना, इसे हम अच्छे से दो तीन पानी से धो लेंगे। अब धोने के बाद आप चाहें तो मूंग की दाल को हल्का सा आप कढ़ाई में भून भी सकते हैं, लेकिन मैं बिना भुने इसे डायरेक्ट कुकर में डाल रही हूँ। अब कुकर में डालने के बाद यहाँ पर एक छोटा चम्मच हल्दी और एक छोटा चम्मच मैं नमक डाल रही हूँ पूरी खिचड़ी के हिसाब से। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पर नमक डालें। नमक डालने के बाद इसमें पानी डाल देंगे। तो पानी जितना हम दाल बनाने के लिए, नॉर्मल दाल बनाने के लिए यूज़ करते हैं ना, उसी हिसाब से आप पानी डालकर मीडियम फ्लेम पर इसे हम तीन से चार सीटी लगा देंगे। मूंग की दाल वैसे भी जल्दी पक जाती है, तो जब तक सीटी लग रही है हम क्या करेंगे कि यहाँ पर कुछ सब्जियाँ काट लेंगे जो हमें खिचड़ी में डालनी है। तो दो मैंने टमाटर काट लिए, यहाँ पर ताज़े हरे वाले मटर, Beans और गोभी मैंने यहाँ देखिए छोटे टुकड़ों में काट लिए हैं। तो बहुत ज़्यादा छोटे भी नहीं गोभी को हमें करना है। और यहाँ पर दो मैंने आलू काट कर इसे पानी में डाल दिया ताकि काले ना पड़े। और आलू के जो पीस है इसे मैंने देखिए इस साइज़ में काट लिए हैं, जिससे क्या होगा कि इसे बड़ा भी नहीं काटना, छोटा भी नहीं एकदम काटना है। इस तरीके से मीडियम साइज़ में काट लेंगे। और यहाँ पर देखिए ये मेरी चौथी सीटी लग चुकी है। तो सीटी लगने के बाद अब हम क्या करेंगे कि गैस ऑफ कर देंगे और इसे मैं साइड में रख दे रही हूँ। जब तक इसका प्रेशर निकलेगा तब तक हम क्या करेंगे कि यहाँ पर सब्जियों को हम भून लेंगे। तो एक चम्मच मैंने तेल डाला है। तेल डालने के बाद यहाँ पर मैं सबसे पहले गोभी डाल दे रही हूँ। गोभी को तेल में अच्छे से मिला लेंगे। उसके बाद हम इसमें आलू भी डाल देंगे। आलू डालने के बाद गोभी और आलू को हम क्या करेंगे कि डेढ़ से दो मिनट इन्हें पहले हम हल्का सा भून लेंगे, गोभी आलू दोनों को। डेढ़ से दो मिनट आलू और गोभी को यहाँ पर भूनते हुए हो चुके हैं। तो अब इसमें हम Beans डाल देंगे और Beans को भी चलाते हुए तेल के साथ अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें मैं अब थोड़े से गाजर डाल दे रही हूँ। अगर गाजर आपको पसंद हो तो आप डालें, नहीं तो इसे स्किप कर दें। गाजर डालने के बाद इसमें अब हम ताज़े वाले हरे मटर डाल देंगे और इन सब्जियों को चलाते हुए हम भून लेंगे। तो इन्हें बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, थर्टी टू फोर्टी परसेंट तक इन्हें हमें भूनना है।
अगर आप नहीं भूनेंगे ना और डायरेक्ट खिचड़ी में डालेंगे तो इससे क्या होता है कि सब्जियां तो पक जाती है लेकिन टेस्ट अच्छा नहीं आता है उतना। इसमें हल्का सा नमक भी डाल देंगे सब्जी के हिसाब से, जिससे क्या होगा ना कि सब्जी में भी नमक का अपना एक टेस्ट रहेगा। तो इस तरीके से जब आप सब्जियों को भून लेते हैं ना तो खिचड़ी बहुत ही tasty बनती है। यहाँ पर देखिए सब्जियाँ भून चुकी है, बस इतना ही हमें सब्जियों को भूनना है। तो सब्जियों को भूनने के बाद अब हम क्या करेंगे कि इसमें हम चावल डाल देंगे धोकर जो हमने खिचड़ी के लिए लिए थे। और चावल को भी सब्जियों के साथ चलाते हुए बस एक से दो मिनट हमें भून लेना है। तो इस तरीके से आप सब्जियों को भी हल्का भून लेंगे और चावल को भी एक से दो मिनट भून लेंगे ना तो खिचड़ी आपकी बहुत ही tasty बनती है। एक बार आप बनाकर ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगी। तो यहाँ पर चावल भून चुके हैं, अब हम गैस ऑफ कर देंगे। और यहाँ पर देखिए ये जो कुकर है इसका भी प्रेशर निकल चुका है और दाल देखिए कितनी अच्छी हमारी पक चुकी है। तो अगर दाल आपका हल्का सा नहीं भी पके, कम पके, तो क्या करें, इस तरीके से आप डब्बू को घुमा देंगे ना तो दाल अच्छे से मैश हो जाएगी। अब इसमें मैं यहाँ पर गर्म पानी डाल रही हूँ, जिससे क्या होगा कि दाल में जल्दी से उबाल आ जाएगा। आप चाहे तो ठंडा पानी भी डाल सकते हैं। तो अब यहाँ पर मैंने पानी डाल दिया। पानी कितना डालना है खिचड़ी में, तो जितना आप चावल और दाल ले रहे हैं ना उस हिसाब से आपको उससे पाँच से छः गुना ज़्यादा डालना है पानी। तो अब यहाँ पर मैं टमाटर डाल दे रही हूँ सबसे पहले और इसमें उबाल आने देंगे। उबाल आने के बाद हम क्या करेंगे कि इसमें हमने जो चावल और सब्जियाँ भुनी थी ना उन सारी चीज़ों को डाल देंगे। तो खिचड़ी में पानी कितना डालना है, तो एक कप मैंने यहाँ पर चावल लिया था और आधा कप दाल, टोटल डेढ़ कप हुआ। उसी हिसाब से पाँच से छः गुना आप ज़्यादा खिचड़ी में पानी डाल दें। मैंने यहाँ पर अंदाजे से डाला है क्योंकि मैं हमेशा बनाती हूँ। अगर आपको अंदाज़ा नहीं हो तो उस हिसाब से मैं बता रही हूँ। अब इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे, तो एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर डालकर अब हम चावल को ना नीचे से अच्छे से चला लेंगे और मसालों को भी मिक्स कर लेंगे। क्या होता है ना कि जब तक उबाल नहीं आता है चावल में तब तक चावल नीचे से चिपकने का डर रहता है, तो आप चावल को नीचे से अच्छे से चलाएं। अब इसमें मैं यहाँ पर आधा छोटा चम्मच Garam Masala डाल रही हूँ, आप चाहे तो एक छोटा चम्मच भी डाल सकते हैं और तीखा अपने पसंद से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर खिचड़ी बनाते बनाते आपको लग रहा है कि ये काफ़ी थिक हो रही है या बनने के बाद थिक हो गई है, तो आपको क्या करना है ना कि पानी को उबाल कर तब खिचड़ी में डालकर उस हिसाब से मिक्स कर लें।
तो यहाँ पर देखिए उबाल भी आना शुरू हो चुका है, चावल भी हमारा पकना शुरू हो चुका है और खिचड़ी भी है वो थिक यहाँ पर हो रही है। तो इसी तरीके से हम बीच बीच में खिचड़ी को चलाते रहेंगे, जिससे क्या होगा ना कि खिचड़ी नीचे से चिपकेगी भी नहीं। और यहाँ पर देखिए चावल है वो मुझे लग रहा है कि अच्छे से पक चुका है। चावल को हम इस तरीके से दबाकर चेक कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए चावल वो अच्छे से पक चुका है, यानी कि खिचड़ी हमारी बन चुकी है। तो अब हम गैस ऑफ कर देंगे। और यहाँ पर आपको अभी लग रहा होगा कि खिचड़ी पतली है थोड़ी, लेकिन जैसे जैसे ये ठंडी होगी ना थिक हो जाएगी थोड़ी ही देर में। तो अब हम क्या करेंगे कि तड़के के लिए एक चम्मच मैं यहाँ पर तेल डाल रही हूँ, सरसों तेल। आप डेढ़ चम्मच भी ले सकते हैं या फिर घी से भी लगा सकते हैं, और भी tasty बनेगी खिचड़ी आपकी। तो एक तेज़पत्ता, दो लाल मिर्च मैं डाल रही हूँ, एक छोटा चम्मच जीरा, आधा छोटा चम्मच सरसों डाल देंगे, सरसों या राई जो भी आपके पास हो, और इन्हें अच्छे से तड़कने देंगे। तो तड़का यहाँ पर देखिए अच्छे से तड़क चुका है। तो अब हम क्या करेंगे कि इसे खिचड़ी में तुरंत गर्मा गर्म डालेंगे और इसे फट से ढक देंगे, जिससे क्या होगा कि जो तड़के की खुशबू है वो अंदर अच्छे से खिचड़ी में चली जाएगी। ये देखिए खिचड़ी पाँच मिनट में ही पहले से काफ़ी थिक हो चुकी है। तो अगर आपको यहाँ पर लगे कि खिचड़ी ज़्यादा थिक है तो आप क्या करें कि पानी उबाल के यहाँ पर डाल के मिक्स कर ले। और यहाँ पर आप नमक भी चेक कर सकते हैं, अगर नमक कम लगे तो आप नमक इसमें डालकर मिक्स कर लें। अब इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। हरा धनिया डालने से खिचड़ी और भी ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। और लास्ट में एक और चीज़ इसमें हम ऐड करेंगे। और यहाँ पर देखिए खिचड़ी हल्की सी ठंडी होने के बाद थिक हो चुकी है पहले के हिसाब से, एकदम परफेक्ट खिचड़ी हमारे यहाँ पर बनकर रेडी है। तो Winter special tasty खिचड़ी बनकर रेडी है। मकर संक्रांति में तो हमारे यहाँ खिचड़ी इसी तरीके से बनाई जाती है। अब गर्मा गर्म खिचड़ी में यहाँ पर हम घी डाल देंगे और आप इस तरीके से एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही खिचड़ी tasty बनती है। तो फिर देर किस बात की, आप भी बनाएं, खाएं, एंजॉय करें। मिलते।